शाम का समय हो गया है, dinner की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे dinner के लिए हम सबसे पहले दाल बनाएंगे। ये जो दाल है ये हमने मूंग की दाल ली है आधी कटोरी, आधी कटोरी हमने मसूर की दाल ली है। ये high protein दाल होती है, इसको आपने अच्छी तरह धो लेना है। Dinner में नॉर्मली दाल अगर आप खाते हैं तो हल्की भी होती है और आपको protein भी अच्छा मिल जाता है। आज हम सारी थाली में protein ही यूज़ करेंगे। तो ये हमने इसको दो से तीन पानी में धो लेना है अच्छी तरह। धोने के बाद फिर इसको आप पानी में भिगो के भी रख सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको डायरेक्टली भी बना सकते हैं। दो से तीन बार इसको पहले अच्छी तरह धो लीजिए। अब हमने यहाँ पे एक प्याज को कट कर लेना है। प्याज आपने बिल्कुल बारीक कट करना है तड़के के लिए। और यहाँ पे टमाटर, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन, इन सभी चीज़ों को पहले बिल्कुल बारीक चॉप कर लेते हैं। मैं इन लहसुन को थोड़ा इस दाल में डालना पसंद करती हूँ क्योंकि बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम तड़का बनाएंगे। तड़का बनाने के लिए मैंने कढ़ाई का यूज़ किया है। एक बात बताती हूँ आपको कि अगर हम दाल कुकर में बनाते हैं तो एक विसल में बन जाती है ये दाल, लेकिन हम इसको कढ़ाई में बनाएंगे तो इसका टेस्ट डबल हो जाता है। इसी का आप कभी ट्राई करके देखिएगा। कुकर में हम कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं तो वो जल्दी से कुक हो जाती है, लेकिन कढ़ाई में जब हम बनाते हैं तो वो थोड़ी स्लोली स्लोली कुक होती है, उसका टेस्ट डबल हो जाता है। तो यहाँ पे हमने इस पहले थोड़ा सा ऑयल डाला और उसके अंदर जीरा डाल दिया और उसके अंदर लहसुन डाला है। लहसुन जब थोड़ा सा भुन जाएगा इसके अंदर प्याज डाल देते हैं। नॉर्मली जब हम दाल बनाते हैं तो दाल को पहले बॉयल करते हैं, बाद में तड़का लगाते हैं। लेकिन मसूर की दाल को, मूंग की दाल को आप अगर इस तरह बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी बनती है, आप ट्राई कीजिएगा। एक तरीका और है दाल बनाने का, उसमें तड़का लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, वो मुझे सबसे ज़्यादा बेस्ट लगता है। एक तो उसमें ऑयल नहीं जाता, एक वो टेस्टी बनती है। यहाँ पे हमने टमाटर, अदरक, हरी मिर्च सभी चीज़ों को डाल के थोड़ा सा भून लिया है। यहाँ पे नमक और हल्दी डाल देंगे। मैं दाल में गरम मसाला नहीं यूज़ करती हूँ, वो आपकी पसंद रहेगी। अब कई लोग कमेंट भी करेंगे कि मैडम आपने दा, इसमें दाल में गरम मसाला नहीं डाला है। आप मसाला अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। मैं थोड़ा मसाले अवॉइड करती हूँ। तो यहाँ पे मसाले के साथ हमने पहले दाल को थोड़ा सा भून लेना है दो से तीन मिनट के लिए। जब दाल थोड़ी सी भुन जाएगी तब इसके अंदर हम गर्म पानी डालेंगे। यहाँ पे कभी भी जब आप कुकिंग कर रहे हैं तो पानी ठंडा ना डालें। जैसे सब्जी भी कई बार आप जैसे बनाते हैं तो आलू डाल दिए या फिर कोई मसाला बन गया तो उसके बाद हम पानी डालते हैं। तो पानी जब डालते हैं तो कई लोग ठंडा डाल देते हैं। ठंडा पानी डालने से उसका सब्जी का टेस्ट या फिर दाल का टेस्ट थोड़ा सा कम हो जाता है। आप गर्म पानी डालिए और इंस्टेंट बॉयल इसमें आ जाएगा। अब इसको ढक के आप पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे तो दाल आपकी रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने multigrain आटा लिया है। ये मेरे पास घर का बना हुआ multigrain आटा है। इसमें मैंने जो जो चीज़ें डाली हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। इसमें मैंने सोयाबीन डाली है, चने डाले हैं, मक्की डाली है, ज्वार डाली है, बाजरा भी डाला है और यहाँ पे गेहूँ डाली है, तो बीन डाली है। तो इन चीज़ों की रेशो है, जैसे गेहूँ को आप आधा किलो ले लीजिए, यहाँ पे गेहूँ आधा किलो लेंगे, चने सौ ग्राम ले लेंगे, बीन सौ ग्राम ले लेंगे और यहाँ पे हम जो जौएँ हैं, हमारे यहाँ तो जौ बोलते हैं, तो जौएँ हैं वो भी मैंने 100 ग्राम डाले हैं क्योंकि उसमें फाइबर बहुत होता है। तो ये जो मल्टीग्रेन आटा है बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, आप इसे ट्राई कीजिएगा। तो इसको अब हमने हल्दी और थोड़ा सा नमक डाल के गूँथ लेना है। अगर आप ऑयल पसंद करते हैं, थोड़ा सा सॉफ्ट रखना चाहते हैं रोटी को, तो ऑयल डाल लीजिए। मैं थोड़ा सा आज जो मतलब dinner के लिए बना रही हूँ, थोड़ा सा protein के हिसाब से बना रहे हैं, डाइट के लिए बना रहे हैं, तो ऑयल मैं थोड़ा सा स्किप ही करूँगी। तो आप अगर डालना चाहें इसमें दो चम्मच ऑयल के आटे में डाल सकते हैं। बाद में हम थोड़ा सा दो बूंद तेल के लगाएंगे, ज़्यादा नहीं लगाना है। इसको थोड़ा सा नीड कर लेंगे क्योंकि ये जो आटा होता है थोड़ा स्टिकी होता है। इसको आप इस तरह बनाकर रख लीजिए और इसकी जो रोटियां होती हैं वो ताज़ी ही बनती हैं, ना कि आप इसको बना के रख सकते हैं। इसको रोटियों को आप बना के नहीं रख सकते हो, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा सख्त हो जाती हैं। ताज़ी ताज़ी बनाइए और बिल्कुल फ्रेश फ्रेश खाइए। तो लीजिए दाल हमारी पक चुकी है अच्छी तरह। अगर आप इसको थोड़ा और गाढ़ा करना चाहते हैं तो कर लीजिए, लेकिन मेरे लिए इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अभी इसके अंदर मैं धनिया डाल दूँगी। धनिया डाल कर इसको साइड में रखते हैं। तड़का तो हमने ऑलरेडी पहले ही लगा दिया था। अब हम इसके ऊपर से एक हल्का सा छौंक देते हैं देसी घी का, क्योंकि देसी घी जो होता है वो दाल का टेस्ट एनहेंस कर देता है। यहाँ पे एक चम्मच हम देसी घी का लेते हैं। देसी घी ही डालना है यहाँ पे, ऑयल वगैरह बिल्कुल नहीं डालेंगे। देसी घी को थोड़ा गर्म कर लीजिए। यहाँ पे थो, थोड़ा सा जैसे लाइक आधा चम्मच के करीब जीरा डाल दीजिए, हींग डाल दीजिए। हींग जब अच्छी तरह भुन जाएगी तब इसके अंदर मैं डाल दूँगी थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे इसका कलर बहुत ही अच्छा हो जाएगा दाल का। अब हींग भी भुन गई है, गैस को मैंने बंद कर दिया है और कश्मीरी लाल मिर्च डाल के थोड़ा सा पका के अब हम तड़के को डायरेक्टली इसके अंदर डाल देते हैं। तड़के को डाल के अब आपकी दाल सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसको साइड में रख दीजिए, तब तक हम रोटी बना लेते हैं। दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत परफेक्ट बनी है। यहाँ पे आप धनिया पाउडर डाल दीजिए और थोड़ा सा गरम मसाला डाल दीजिए। यहाँ पे मैंने प्याज, खीरा और हरी मिर्च को कट कर लिया है, थोड़ा सा धनिया भी डाल दिया है। अब इसके अंदर थोड़ा सा नमक डालेंगे और यहाँ पे नींबू निचोड़ दीजिए आप इसके अंदर। अगर नींबू नहीं है तो सिरका डाल दीजिए और थोड़ी सी मिर्ची डाल दीजिए। अब इसको अच्छी तरह शेक कर दीजिए और ये आपका lachha pyaz का जो सैलड है वो बहुत अच्छा सा रेडी हो जाएगा। आप कभी भी कोई दाल या सब्ज़ी बनाते हैं, हल्का सा सैलड साथ में लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो लीजिए ये सैलड भी हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसको आप बनाकर भी रख सकते हैं जैसे, तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है क्योंकि नींबू का जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया आ जाता है इसके अंदर। तो ये सैलड अब रेडी है। अब हम रोटी बना लेते हैं। तो रोटी बनाने के लिए यहाँ पे आटे को आप लीजिए, इसका पेड़ा बना लीजिए। इसका जो पेड़ा है नॉर्मली जैसे अप-, अपनी रोटी का होता है वैसा सही लेना है और इसको जैसे आप बेलते हैं वैसे ही बेलना है, वैसे ही पकाना है। सेम प्रोसेस है रोटी बनाने का। रोटी बनाने का कोई अलग से प्रोसेस नहीं है। लेकिन मल्टीग्रेन की जो रोटी है वो बहुत ही high protein होती है, बिल्कुल आपकी डाइट के लिए बहुत अच्छी है और डाइजेस्ट बहुत जल्दी हो जाती है क्योंकि गेहूं में काफ़ी ज़्यादा ग्लूटन होता है, तो ये काफ़ी ग्लूटन फ्री है।
तो लीजिए यहाँ पे हमने ये रोटियाँ बना लेनी हैं अपनी नॉर्मल तरीके से जैसे आप बनाते ही हैं। अगर आप यहाँ पे dinner में चावल खाना पसंद करते हैं तो चावल भी बना सकते हैं, लेकिन मैं dinner में कभी भी चावल नहीं लेती हूँ, हम लोग लंच में ही लेते हैं क्योंकि मुझे शायद पसंद नहीं है, तब मैं बनाती ही नहीं हूँ चावल को। तो यहाँ पे फुलके अब हमने सारे बना लेने हैं और इनको अच्छी तरह सेक लेना है और इनको साथ के साथ आपने खा लेना है। अगर आपने रखनी है रोटियाँ तो ये आपके लिए सही नहीं रहेंगी क्योंकि ये सख्त हो जाएंगी। आप इनको जब भी खाना चाहें तभी बनाएं और इसके ऊपर से घी लगाइए और घी लगा के सर्व कीजिए। बहुत ही बढ़िया, ये बहुत ही टेस्टी रोटियां बनती हैं। अगर आप इसके अंदर एक मूली डाल देंगे और इसके अंदर थोड़े से धनिए के पत्ते डाल दीजिए तो बहुत ही अच्छी सी एक रोटी बनती है जिसको आप दही के साथ खा सकते हैं। मल्टीग्रेन ऐसा आटा होता है कि किसी भी पेशेंट को अगर आप दोगे तो उसके लिए बहुत अच्छा रहेगा। शुगर वालों के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। तो चलिए अब हम अपनी प्लेट लगा लेते हैं। यहाँ पे हम पहले दाल डाल लेते हैं और एक चीज़ मैं आपको बताऊँगी, मैंने आज बनाए थे dahi bhalle. हम इसको इसके साथ ही सर्व करेंगे। नॉर्मली लोग dahi bhalle होते हैं उड़द की दाल के बनाते हैं, लेकिन ये भी हमने high protein बनाए हैं। ये हमने मूंग की दाल के dahi bhalle बनाए हैं। आप इसको मूंग की दाल से बनाइएगा, ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे रहते हैं और आप इसको बनाकर देखिए, आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो लीजिए ये हमारी थाली लगकर तैयार हो गई है dinner की। तो लीजिए एंजॉय कीजिए, आप भी dinner करें, हम भी dinner कर लेते हैं। और आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching. आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलते हैं। जिन लोगों को भल्ले की रेसिपी चाहिए वो हमें कमेंट ज़रूर करें।